नमस्कार, जय हिंद। This is Sk Yadav from fight for success 139। मैं Sk yadav आप सभी भविष्य के भावी अध्यापकों का अपने YouTube channel fight for success 139 में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि आप अगर किसी भी teaching exam से रिलेटेड एग्जाम की तैयारी करते हैं, चाहे वह Ctet हो, चाहे वह झारखंड टेट हो, चाहे बिहार टेट हो, चाहे यूपी टेट हो, चाहे mp tet हो, या ऑल ओवर इंडिया में जितने भी teaching exam से रिलेटेड एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी अगर आप करते हैं तो प्लीज़ आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आपको बता दें कि fight for success सिर्फ राष्ट्रहित में शिक्षा की बात करता, कभी भी पेड कोर्स और नोट्स बेचने की बात नहीं करता फ्रेंड्स। तो आज हम फ्रेंड्स आपको बता दें कि आज जो हम करेंगे वो पर्यावरण से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए समझते हैं, पहले हम इस पूरा सा पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन करेंगे, फिर जो है नेक्स्ट जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तो फिर जो है नेक्स्ट दिन हम नेक्स्ट डे में क्या करेंगे, तो नेक्स्ट डे हम करेंगे क्या, इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करेंगे फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला मेरा टॉपिक है बर्ड्स। क्या है फ्रेंड्स? बर्ड्स है। चलिए बर्ड्स के बारे में जानते हैं। तो देखिए सबसे पहले आता है वीवर। क्या आता है? वीवर पक्षी। चलिए इनको देखते हैं क्या है। तो नर वीवर, क्या दिया? नर वीवर पक्षी घोंसला बनाता है और मादा वीवर उन सभी घोंसलों को देखती है और इनमें से जो सबसे अच्छा लगता है उनमें वह क्या करती है, अंडा देने देती है। देखिए फ्रेंड्स आपको बता दें वीवर पक्षी के बारे में बस आपको एक चीज़ यही याद रखना है कि मादा वीवर पक्षी जो है वह घोंसला नहीं बनाता है। वीवर पक्षी की बात करें तो नर वीवर पक्षी क्या करता है, सिर्फ घोंसला बनाता है। ये Ctet में बहुत बार पूछा गया है। और मादा वीवर पक्षी की बात करें तो मादा वीवर पक्षी क्या करता है, उन सभी घोंसलों को क्या करती है, देखती है और जो उनको अच्छा लगती है उसमें क्या करती है, वो अंडे देती है। बस वीवर पक्षी के बारे में इतना ही आपको याद रखना है कि मादा वीवर घोंसला नहीं बनाती, बनाती कौन है, नर वीवर घोंसला बनाते हैं। और मादा वीवर क्या करते हैं, उन सभी घोंसलों को चेक करते हैं कि कौन सा घोंसला जो है क्या है अच्छा, जो उसको पसंद आता है उसमें क्या करते हैं, तो मादा वीवर उसमें से अंडे देने का कार्य करती है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट देखें तो कौवा। <clears throat> नेक्स्ट क्या हमारा आता है, कौवा। कौवे के बारे में आपको बता दें फ्रेंड्स कि कौवा जो है अपना घोंसला लोहे की तार तथा लकड़ी की शाखाओं जैसे चीज़ों से बनाता है। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। देखिए फ्रेंड्स कौवे के बारे में बस आपको इतना याद रखना है कि कौवा जो है पेड़ की ऊंची डाल पर, कहाँ पे, पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कौवा जो है घोंसले बनाने में, घोंसले जो बनाते हैं उसमें किन चीज़ों का प्रयोग करते हैं, तो आपको बता दें कि ये जो है ये तार का भी प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं, तार का भी प्रयोग करते हैं और लकड़ी के शाखाओं का भी प्रयोग कर लेते हैं। बस इतना ही याद रखना कि अगर पूछ लिया जाए कि कौन सा ऐसा पक्षी है जो अपने घोंसले में तार का प्रयोग करते हैं, तो आपको बताना है फ्रेंड्स क्या है, कौवा है। और एक चीज़ बता दें कि कोयल जो है, क्या है, कोयल जो है, कोयल जो है कभी भी अपना घोंसला नहीं बनाता है, क्योंकि कोयल जो है वो क्या होता है, कौवे के घोंसले में ही अंडा देता है। और कौवा जो है उन अपने अंडे के साथ साथ में उस कोयल के अंडे को भी सेता है, उनको पता ही नहीं चल पाता है कि ये किसका अंडा है। वो अपने सोचता है कि वो मेरा ही अंडा है और अपना अंडा सोच करके उनको भी सेता है। और जब बच्चा क्या होते हैं, उनके बच्चे भी क्या होते हैं, एक जैसे ही दिखते हैं। और जब बच्चे क्या होते हैं, छोटे होते हैं तो उन जब बच्चे को ही पालते हैं, और जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो फिर उनको पहचान लेते हैं। और फिर क्या होता है तो कोयल का बच्चा जो है उड़ जाता है, मतलब कौवे जो है उनको छोड़ देते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं, ये देखिए ये आपका कौवे का है। देखिए क्या है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जैसे चित्र से पीछे क्या है, तार है, मोटी मोटी लकड़ी के ये है, और बीच में क्या है अंडे, बीच में क्या है अंडे। ये हमारे क्या है, तो ये हमारा जो है कौवे का घोंसला है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट देखिए कोयल, क्या आ गया फ्रेंड्स, कोयल की बात करते हैं। तो कोयल देखिए क्या दिया है कि कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती। अभी हम आपको बताए थे कि कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती तथा अपना अंडा कौवे सॉरी कौवा के घोंसले में देती है। आपको बता दें कि कोयल जो है अपना अंडा कहाँ देती है, कौवे के घोंसले में देती है, और अपनों अंडे के साथ में कोयल के अंडे भी सेता। मतलब बता दें कि कौवा जो है, कौवा अपने अंडे के साथ में क्या करता है, तो कोयल के अंडे को भी सेता है। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स आपको बता दें पाख्ता, ये बहुत बार पूछा गया है पाख्ता के बारे में, तो इनको आपको याद रखना है कि पाख्ता पक्षी अपना घोंसला कैक्टस के कांटों के बीच और मेहंदी के मेड़ पर बनाते हैं। दो ही चीज़ें आपको याद रखना है। ये पूछा गया था कि ये मेहंदी का मेड़ तो नहीं पूछा गया, लेकिन ये पूछा गया फाक, फाख्ता पक्षी जो है कहाँ पे अपना घोंसला बनाता है। बता दें आपको कैक्टस, कहाँ पे, कैक्टस के कांटों के बीच। ये आपको याद रखना है कि फाख्ता पक्षी जो है कैक्टस के कांटों के बीच जो है क्या करता है, अपना घोंसला बनाता है और मेहंदी के मेड़ में भी बनाता है। फ्रेंड्स इनका हम पिक्चर यानी कि आपको देखा तो फोटोग्राफ मेरे पास नहीं था, नहीं तो हम ऐड करते। चलिए नेक्स्ट वीडियो में आपको कभी होगा तो इसके बारे में दिखाएंगे इनका किस प्रकार से होता है इनका घोंसला। चलिए फ्रेंड्स देखते जानते हैं गोरैया के बारे में। किसके बारे में फ्रेंड्स, गोरैया के बारे में। तो गोरैया के बारे में क्या दिया है, गोरैया आमतौर पर घर में या आसपास कहीं भी घोंसला बना लेती है और अलमारी के पीछे, दरवाजे के पीछे इत्यादि। आपने गोरैया को देखा होगा कि ये जो है कहाँ होते हैं, हमारे घर के आसपास कहीं भी क्या करते हैं, घोंसला बना लेते हैं। चाहे आपके घर में ही, आपका अगर फूस का छत है तो उसमें भी आप बना लेते हैं। और बात करते हैं तो कबूतर, कबूतर की बात करें तो कबूतर भी क्या है, तो कबूतर भी शांत वातावरण में रहने वाला, और ये भी क्या करते हैं, घर के आसपास ही क्या करते हैं, कबूतर भी जो है घोंसला बनाते हैं। तो बस गोरैया के बारे में आपको याद रखना है कि ये क्या करते हैं, घर के आसपास ही क्या करते हैं, घोंसला बनाते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट देखा जाए बसंत गोरी। देखिए क्या है बसंत गोरी, इनके बारे में जानते हैं। तो बसंत गोरी पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अंडा देती है। फ्रेंड्स इनका भी चित्र था मेरे पास, लेकिन मैंने ऐड नहीं कर पाया। नेक्स्ट वीडियो जब हम डालेंगे उसमें से फिर से एक्सप्लेन करके उसका चित्र सहित हम आपको दिखाएंगे फ्रेंड्स। तो बस बसंत गोरी के बारे में आपको इतना ही याद रखना है कि बसंत गोरी जो है पेड़ के तनों में क्या करती है, गहरा छेद बनाती है। क्या करती है, गहरा छेद बनाती है, और गहरे छेदों में ही क्या करते हैं, वो अंडे देती है। बस बसंत गोरी के बारे में इतना ही याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब देखिए बहुत प्यारा सा आ जाता है इंडियन रॉबिन। इसको हम क्या कहते हैं, कल चिड़िया भी कहते हैं। इंडियन रॉबिन पक्षी की बात करें फ्रेंड्स, देखिए तो कल चिड़िया या इंडियन रॉबिन यह अपना घोंसला पत्थरों के बीचों बीच बनाती। कहाँ बनाती है? पत्थरों के बीचों बीच बनाती है तथा इसका घोंसला घास से बना होता है। इसके ऊपर पौधों की नाजुक टहनी, जड़, ऊन, बाल, रूसब बिछा होता है। देखिए ये सब ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, सबसे मेन इंडियन रोबिन के बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है, तो ये पक, जो ये पक्षी इंडियन रोबिन है ये अपना घोंसला कहाँ बनाते हैं, तो बता दें आपको ये कि घोंसला कहाँ बनाते हैं, तो ये पत्थरों के बीच बनाता है। कहाँ बनाता है? पत्थरों के बीच बनाता है। चलिए हम आपको इनको दिखाते हैं इनको कि इनके घोंसले कैसे होते हैं। देखिए फ्रेंड्स क्या है, देखिए चारों तरफ से अगर आप देखते होंगे यहाँ से तो आपको पता चलता होगा कि ये क्या है। देखिए इधर पत्थर है, इधर भी पत्थर है, इधर भी पत्थर है, और यहाँ पे देखिए रुई वगैरह फूस वगैरह का प्रयोग किया यहाँ पे देखिए अंडा देने के लिए। तो ये है <clears throat> इनके बारे में, इंडियन रोबिन या कल चिड़िया के बारे में। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है हमारा कबूतर। क्या है फ्रेंड्स? कबूतर। तो कबूतर भी ऐसी जगह अपना घोंसला बनाता है जैसे पुराना मकानों या खंडरों, यानी कि बोले थे ना आपको कि घर के आसपास ही कबूतर क्या करते हैं, पुराने मकान या खंडरों में क्या करते हैं, अपना घोंसला बनाते हैं। ये है फ्रेंड्स कबूतर पक्षी जो आपके घरों में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं और आप लोग सभी देखे भी होंगे अच्छे तरीके से। अब बात करें फ्रेंड्स दर्जिन पक्षी। अब क्या आता है दर्जिन पक्षी। चलिए ये बहुत प्यारा सा है, देखते हैं दर्जिन पक्षी कैसी घोंसला बनाता है। तो दिया है <coughs> कि दर्जिन चिड़िया अपनी चोंच से पत्तों को सी लेती है। अपनी चोंच से पत्तों को क्या करती है, सीती है, इसीलिए इसको दर्जिन पक्षी कहा जाता है। सी लेती है, इसके बीच में अंडा देती है, यही इसका घोंसला होता है। चलिए इसको हम देखते हैं फ्रेंड्स कि कैसे बनाता है ये अंडा। सॉरी फ्रेंड्स, थोड़ा जूम कर लेते हैं इसको। देखिए क्या है, ये हमारा दर्जिन पक्षी है। ये हमारा क्या है, दर्जिन पक्षी है। देखिए दर्जिन पक्षी किस प्रकार से, देखिए चोंच से क्या करता है, ये सीता है। क्या करता है, पत्तों को सीता, चारों तरफ से सी सी के क्या करता है, इधर से इधर से चारों तरफ से <coughs> इनको सीता इस तरीके से क्या करता है, एक घोंसला बना लेता है और इनके बीच में ही ये क्या करते हैं, अंडे देती है। ये आपको समझ आ गया, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तो करते हैं दर्जिन पक्षी। क्या कहते हैं, दर्जिन पक्षी कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट देखें तो नेक्स्ट हमारा आता है शक्कर खोरा। क्या आता है, शक्कर खोरा। देखिए फ्रेंड्स ये क्या है, शक्कर खोरा। शक्कर खोरा, शक्कर खोरा के बारे में जानते हैं क्या है। शक्कर खोरा यह पक्षी पेड़ की डाली पर अपना लटकता घोंसला, ये चीज याद रखना, शक्कर सॉरी शक्कर खोरा जो है किस प्रकार का घोंसला, तो पेड़ की डाली पे लटकता घोंसला, किस प्रकार का लटकता घोंसला बनाता है। इसका घोंसला बाल, बारीक घास, पतली टहनियाँ, सूखे पत्ते, पेड़ की छाल के टुकड़े और कपड़े की चिथड़े से बनती है। बस आपको इतना याद रखना है, शक्कर खोरा जो है, शक्कर खोरा के बारे में एक भी चीज़ आपको याद रखना है कि इस पर ये जो घोंसला बनाते हैं किस प्रकार से, तो ये लटकता घोंसला बनाता है, मतलब पेड़ की शाखाओं में ये क्या करते हैं, लटकता हुआ घोंसला बनाते हैं। इन सभी का पिक्चर जो है नेक्स्ट <coughs> वीडियो लेक्चर में दिखाएंगे। चलिए फ्रेंड्स आपको दिखाते हैं, इसका यहाँ जो है चित्र ऐड कर दिए हैं। देखिए क्या है, ये शक्कर खोरा है। ये देखिए ताड़ के पत्तों के, ताड़ के जो पत्ते हैं इनमें देखिए किस प्रकार से लटकता हुआ घोंसला, ये आपने देखा भी होगा। अगर आपके घर के आसपास अगर ताड़ या खजूर का पेड़ वगैरह होगा तो फिर इस प्रकार के घोंसला आपने देखा होगा। ये क्या है, तो शक्कर खोरा है। क्या है, शक्कर खोरा है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है।
नेक्स्ट बात करें तो यहाँ से हमारा पक्षी जो है खत्म हो जाता है। अब हमारा कुछ जानवर आ जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कैट किसके बारे में बात कर रहा है? कैट के बारे में, बिल्लियों के बारे में बात कर रहा है। तो बिल्लियों के बारे में जान लेते हैं कि बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं जो मांस फाड़ने और काटने के काम आते हैं। देखिए बिल्ली के, आप जानते हैं कि बिल्ली जो होते हैं, बिल्ली को मांस बहुत ज़्यादा पसंद आता है। क्या होता है? बिल्ली को जो है मांस जो है बहुत ज़्यादा पसंद आता है और यहाँ मांस जो है खाता भी बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए देखिए बिल्ली के दांत क्या होते हैं? नुकीले होते हैं। क्या होते हैं? नुकीले होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि मांस को फाड़ने और काटने का क्या आता है? काम आता है। बस इतना ही आपको याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट बात करें गिलहरी, किसकी बात करें फ्रेंड्स? गिलहरी की बात करें तो गिलहरी के बारे में बहुत बार Ctet में पूछा गया है। चलिए देखते हैं क्या है। गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। ये आपको बता दें कि गिलहरी के दांत हमेशा क्या होते हैं? बढ़ते रहते हैं और दांतों को बराबर रखने के लिए ये हमेशा क्या करती है? कुतरती रहती है। आप गिलहरी को देखे होंगे, ये हमेशा क्या करते हैं? कुतरते रहते हैं। क्या करते हैं? कुतरते। और एक चीज़ बता दें फ्रेंड्स कि चूहा, किसकी बात करें? चूहा की बात करें, चूहा के दांत भी क्या होते हैं? हमेशा बढ़ते रहते हैं। इसीलिए आपके घरों में जो है कपड़े वगैरह हमेशा क्या करते हैं? काट देते हैं। बिना अगर मान ले कि कोई काम भी नहीं है इसको, लेकिन फिर भी ये क्या करता है? आपके कपड़े को काट देता है। क्यों? क्योंकि इसके दांत भी क्या होते हैं? जो है हमेशा बढ़ते रहते हैं, तो इसका दांत बाहर नहीं आ जाए इसलिए ये क्या करते हैं? कुतरते रहते हैं, अपना जो है मतलब दांत को हमेशा घिसते रहते हैं ताकि इसका दांत जो है बाहर ना आ जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है गिलहरी। ये क्या है? गिलहरी। तो गिलहरी और चूहों के बारे में आपको इतना ही याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब देखिए आ जाता है रेट। क्या आता है? रेट के बारे में, चूहों के बारे में। देखिए चूहों में देखने की क्षमता कम होती है। देखो ये याद रखना कि चूहों में देखने की क्षमता क्या होती है? कम होती है, परंतु सूंघने की क्षमता और छूने स्वाद की क्षमता बहुत तीव्र होती है। ध्यान सुनो कि परंतु सूंघने की क्षमता इसमें क्या होती है? बहुत स्वाद जो होता है, स्वाद को सूंघने की क्षमता इसमें बहुत ज़्यादा अधिक होती है। बस इतना ही आपको रेट के बारे में याद रखना, चूहों के बारे में याद रखना कि देखने की क्षमता तो बहुत कम होती है, लेकिन सूंघने की क्षमता क्या होती है इसमें बहुत तीव्र होती है। जो क्या करते हैं? स्वाद वाली, सॉरी, स्वाद वाली क्षमता इसमें बहुत तीव्र होती है कि स्वाद जो है क्या होते हैं, आप जब दूध वगैरह या किसी चीज़ को आप घर में बना के रख दो रात में और बिना ढक के छोड़ दोगे तो देखोगे कि रात में अब अचानक से गायब हो जाता है। क्या होता है? बिल्लियाँ जो है दूध आकर के पी जाते हैं। हमारे घर पे भी ऐसे होते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट की बात करें फ्रेंड्स तो कौ है। क्या है? कौ। गाँव, गाय की बात करें तो गाँव के बारे में क्या दिया है? देखिए गाय के क्या दिया है कि गाय के आगे के दांत छोटे होते हैं। आगे के दांत क्या होते हैं? छोटे होते हैं। अब पत्तों को काटने के लिए, घास चबाने के लिए पीछे दांत चपटी और बड़े होते हैं। बस इतना ही याद रखना कि आगे के दांत की बात करें तो आगे के दांत गाय के क्या होते हैं? छोटे होते हैं। क्या होते हैं? छोटे होते हैं। और पीछे के दांत की बात करें तो पीछे के दांत क्या होते हैं? चपटी होते हैं। क्या होते हैं? चपटे होते हैं, ताकि ये घास को आसानी से चबा सके फ्रेंड्स। ये आपको याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं स्नैक। किसकी बात करें फ्रेंड्स? स्नैक की बात करें। स्नैक क्या है? सांप के दांत नुकीले होते हैं। सांप के दांत कितने होते हैं? नुकीले होते हैं और यह शिकार को चबाता नहीं बल्कि निगल जाता है। इतना याद रखना कि सांप के दांत तो होते हैं और कितने दांत होते हैं आपको बता दें, दो। कितने दांत होते हैं? दो होते हैं। और हमारे भारत की बात करें तो यहाँ पे चार प्रकार के सांप पाए जाते हैं। क्या प्रकार? सॉरी, बहुत पर, ऐसे तो सांप बहुत प्रकार के पाए जाते हैं, लेकिन जहरीले सांपों की बात करें कितने प्रकार के पाए जाते हैं?
चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं, ये आपको याद रखना है। बस इतना याद रखना है कि सांप के दांत तो होते हैं, क्या होते हैं, नुकीले होते हैं, लेकिन ये कभी भी अपना शिकार को चबाता नहीं, ये क्या करता है, निगल जाता है। क्या करता है, निगल जाता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब देखिए हमारा आया था यूपी। क्या आता है फ्रेंड्स, यूपी। उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश को क्या कहता है, खुशबुओं का शहर भी कहा जाता है। उत्तर प्रदेश को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, खुशबुओं का शहर भी कहा जाता है। चलिए फ्रेंड्स यूपी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि क्या-क्या इनकी विशेषताएं हैं। देखिए उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला, कौन सा जिला, इनको याद रखना है। कन्नौज जिला जो है किसके लिए, इत्र के लिए मशहूर है। इत्र के लिए क्या है, मशहूर है। बस इसको याद रखना आपको, ये बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला जो है क्या है, इत्र के लिए मशहूर है। इसके इत्र के लिए क्या है, मशहूर है। यहाँ गुलाब की पंखुड़ियाँ, क्या गुलाब की पंखुड़ियों से गुलाब जल तथा इत्र बनाया जाता है, इसीलिए कन्नौज को इत्र की नगरी भी कहते हैं। ये आपको याद रखना है कि यहाँ जो हमारा उत्तर प्रदेश का जो कन्नौज जिला है, यहाँ पे क्या होते हैं, इत्र बहुत ज़्यादा मशहूर है। यहाँ अगर बात करें इत्र क्या है, बहुत ज़्यादा मशहूर है। यहाँ पे गुलाब के पंखुड़ियों से गुलाब जल बनाया जाता है और इत्र भी बनाया जाता है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, इसीलिए यहाँ पे देखिए आप खुशबुओं का शहर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, खुशबुओं का शहर भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ इत्र जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाए जाते हैं, गुलाब जल वगैरह भी बनाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट फ्रेंड नेक्स्ट देखते हैं क्या है। देखिए फ्रेंड्स हरियाणा, कौन कौन हरियाणा से थोड़ा कमेंट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि हरियाणा से कौन कौन ये वीडियो देख रहे हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं हरियाणा क्या है। तो आपको याद रखना हरियाणा के बारे में एक ही चीज़ है कि हरियाणा में अगर बात करें तो सोहाना गाँव, किसकी बात आता है, सोहाना गाँव की याद आता है। देखिए क्या है, सोहाना गाँव हरियाणा में स्थित है। कहाँ है, हरियाणा में स्थित है। यहाँ घर बनाने के लिए लोगों द्वारा आसपास की उपलब्ध वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है। आप सभी जानते हैं कि हम लोग भी घर बनाते हैं तो क्या करते हैं, आसपास जो भी वस्तुएं होता है उनका क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। और ये बात करें सोहाना गांव, तो सोहाना गांव जो हरियाणा का क्या है, मशहूर गांव है। ये जो अपना घर बनाते हैं ये बाहर से कोई वस्तुएं नहीं लाते हैं, आसपास जो भी चीज़ें इनके आसपास मिल जाता है उन्हीं से क्या करता है, अपना घर तैयार कर लेता है। इसीलिए क्या है, हरियाणा में ये मशहूर है। क्या है, मशहूर है, क्योंकि बाहर से कोई चीज़ें ला के ये क्या करता है, अपना घर नहीं बनाता। सोहाना गाँव एक ऐसा गाँव है जो क्या करता है, आसपास की वस्तुएं इकट्ठा करके ही वह अपना घर बनाता है, कहीं बाहर से कोई सामान नहीं लाता घर बनाने के लिए। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट गोवा। देखिए गोवा बहुत ही प्यारा सा सुंदर जगह है। कौन कौन गोवा से हैं, कौन कौन वीडियो देख रहे हैं वो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं गोवा के बारे में। तो आपको बता दें गोवा में मछली को नारियल तेल में पकाया जाता है और इससे इसका स्वाद अलग होता है। बता दें हम आपको कि गोवा के आदमी जो है, गोवा के आदमी मछलियाँ खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और गोवा ऐसे समुद्र किनारे बसा शहर है, आप सभी जानते हैं क्या समुद्र किनारे बसा शहर है तो वहाँ तो निश्चित है कि मछली तो मिलेगा ही। क्या मिलेगा, मछली तो बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलेगा ही। लेकिन मछली को जो बनाया तो वो किसमें, तो नारियल के तेल में पकाया जाता है। इतना याद रखना है कि नारियल के तेल में। ऐसे भी गोवा की बात करें तो गोवा समुद्र किनारे है और वहाँ पर नारियल का पेड़ भी बहुत आयात मात्रा में पाए जाते हैं। तो बस इसको आप याद रखना है ना।
कि गोवा की बात करें तो मछली को किसमें, नारियल के तेल में पकाया जाता है। और एक चीज़ बात करते हैं, नारियल के तेल की बात करें तो एक और आ जाता है फ्रेंड्स केरल। किसकी बात आता है, केरल की बात आता है। तो केरल में भी जो केरल में भी जो सब्जी वगैरह जो भी चीज़ें बनाया जाता है फ्रेंड्स, वो क्या होता है, तो वो नारियल के तेल में ही बनाया जाता है। ये भी आपको याद रखना है। और गोवा के बारे में तो याद इतना ही याद रखना है कि मछली नारियल के तेल से पकाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब हमारा एक सुरंग आता है, कहाँ से, गोवा से केरल। बता दें कि गोवा से केरल के बीच जो ट्रेन चलती है, रेल चलती है फ्रेंड्स, इसमें से कितना, तो आपको इतना याद रखना है, बिरानवे सुरंग है और 2000 पुल पड़ते हैं। कितना, बिरानवे सुरंग और 2000 पुल पड़ते हैं, इतना ही याद रखना है। और देखिए हम यहाँ पे इसके लिए क्या किए हैं, तो इसके लिए ऐड कर दिए नारियल का पेड़। क्या है, नारियल का पेड़, जो गोवा और केरल से रिलेट करता है। गोवा और केरल से क्या करता है, रिलेट करता है, क्योंकि गोवा में भी क्या करता है, मछली जो बनाया जाता है नारियल के तेल से ही बनाया जाता है। और फिर केरल में भी जो भी चीज़ें बनता है वो नारियल के तेल से ही बनता है। और केरल की में बात करें तो, तो बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या होते हैं, नारियल के पेड़ उपस्थित होते हैं, इसीलिए मैंने इनको ऐड किया। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि और कौन आता है। देखिए यहाँ पे केरल भी ऐड हो गया है। यहाँ पे क्या है, केरल। तो केरल के बारे में जानते हैं। देखिए क्या है, केरल में यहाँ नारियल तथा टेपियोका बहुत पसंद किया जाता है। बता दें कि केरल में नारियल और टेपियोका बहुत पसंद किया जाता है। टेपियोका होता क्या है, तो आपको बता दें टेपियोका जमीन के नीचे पैदा होता है। कहाँ होता है, जमीन के नीचे पैदा किया जाता है। इस प्रकार यह दोनों घर के आंगन में तैयार किया जाता है। और बता दें ये दोनों कहाँ होता है, तो घर के आंगन में ही तैयार किया जाता है। आपको बस केरल के बारे में इतना ही याद रखना कि केरल में जो है नारियल के पेड़ बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। एक दूसरी बात क्या है, तो यहाँ पे नारियल और टेपियोका, टेपियोका बहुत पसंद किया जाता है। टेपियोका होता कहाँ, तो जमीन के अंदर। आपको बता दें कि टेपियोका कहाँ से प्राप्त होता है, जमीन के अंदर उगाया जाता है इनको। ये चीज़ें आपको याद रखना है केरल के बारे में, और ज़्यादा चीज़ें याद नहीं रखना है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट फ्रेंड आता है गुजरात। कौन कौन फ्रेंड्स गुजरात से देख रहे हैं इस वीडियो को, थोड़ा कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स कि गुजरात से कौन कौन है। देखिए गुजरात के बारे में चार चीज़ें आपको याद रखना है कि वलसाड, गांधीधाम, अहमदाबाद तथा कच्छ क्षेत्र आदि गुजरात में स्थित है। इन क्षेत्रों के बारे में आपको याद रखना है, क्योंकि क्योंकि ये फेमस है। बहुत बार Ctet में पूछा गया कि वलसाड कहाँ पे प्रेजेंट है, कहाँ पे उपस्थित है, गांधीधाम, अहमदाबाद और कच्छ, ये चार जो है प्रसिद्ध जगह हैं और Ctet में बहुत बार पूछा भी गया है। तो इन चारों जगहों को याद रखना, वलसाड, गांधीधाम, अहमदाबाद और कच्छ जो है कहाँ है, गुजरात में ही स्थित हैं। चलिए फ्रेंड्स हरियाणा की बात करते हैं। क्या हरियाणा का, तो ये सोहाना गाँव के बारे में मैंने पढ़ ही लिया था फ्रेंड्स, ये फिर से ऐड हो गया। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देख लेते हैं कि क्या था। नेक्स्ट आता है फ्रेंड आंध्र प्रदेश। किसकी बात करता है, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश एपी की बात करें तो आपको याद आ गया होगा फर्स्ट लेक्चर में जो किए थे कर्णम मल्लेश्वरी। किसके बारे में, कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में आपको याद रखना है, आंध्र प्रदेश की रहने वाली थी। और क्या थी, वे वेट लिफ्टर थी फ्रेंड्स। और कितना केजी, तो वह बता दें 130 केजी का वजन उठाती थी। कितना, 130 केजी का वह वजन उठाती थी। और भारत के बाहर कितना, तो 29 मेडल वो जीत चुकी थी। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं आंध्र प्रदेश में क्या क्या चीज़ें हैं। आंध्र प्रदेश की बात करें, <coughs> आंध्र प्रदेश में लोगों द्वारा एक विशेष कैंप लगाया। देखिए फ्रेंड्स ये याद रखना है कि आंध्र प्रदेश में लोगों द्वारा क्या एक विशेष कैंप लगाया जाता है और इस कैंप में शादीशुदा लड़की, ये याद रखना है शादीशुदा लड़कियों को याद रखना है कि इस कैंप में शादीशुदा लड़कियों को पुनः स्कूल भेजा जाता है ताकि वह अपनी अधूरी पढ़ाई पूरी कर सके। देखिए फ्रेंड्स इनके बारे में, आंध्र प्रदेश के बारे में हम आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश जो है इसमें क्या होता है, तो देखिए अगर मान लीजिए कि कोई लड़की जो है वह क्या करते हैं, किसी विद्यालय में पढ़ रही है, किसी विद्यालय में क्या कर रही है, पढ़ रही है, और पढ़ते पढ़ते अगर उनका शादी हो जाता है, क्या होता है, उनका शादी हो जाता है फ्रेंड्स तो फिर क्या होगा, तो उनकी पढ़ाई पूरी करने के लिए वहाँ के सरकार ने जो किया है, क्या किया है, एक विशेष प्रकार का वहाँ की सरकार जो है क्या करते हैं, कैंप लगाते हैं। क्या करते हैं, कैंप लगाते हैं, ताकि उस जो उसकी पढ़ाई जो है अधूरी रह गई, उस अधूरी पढ़ाई को क्या कर ले, पूरी कर ले। इसीलिए शादीशुदा लड़की को क्या कहता है, तो उनकी पढ़ाई के लिए वहाँ पे एक विशेष प्रकार का कैंप लगाया जाता है और ताकि उसकी पढ़ाई को क्या करे, पूरी कर सके और उसको स्कूल भेजा जा सके। कहाँ भेजा जा सके, स्कूल भेजा जा सके। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट की बात करें तो ये देखिए शादीशुदा के बारे में ही दिया है कि शादी हेतु लड़की की उम्र कितना होता है, अठारह वर्ष। कितना होता है, अठारह वर्ष। लड़कों की बात करें कितना वर्ष होता है फ्रेंड्स, इक्कीस वर्ष। ये आपको याद रखना, शादीशुदा लड़की की उम्र अट्ठारह वर्ष तथा लड़के की उम्र कितना होता है, इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। अगर कोई शादी करना चाहता है तो उनका अगर बात करें तो ये जो है लड़की का उम्र कितना होना चाहिए, अट्ठारह वर्ष होना चाहिए, और लड़कों का उम्र कितना होना चाहिए, उन्नीस वर्ष होना चाहिए। ये सभी आपको पहले से पता होगा। अब बात करते हैं उत्तराखंड। क्या आता है, उत्तराखंड। तो चलिए फ्रेंड्स, उत्तराखंड को फूलों की घाटी भी कहते हैं। ये आपको याद रखना है कि उत्तराखंड को क्या कहते हैं, फूलों की घाटी भी कहते हैं। और उत्तराखंड में स्थित है, जबकि शांत घाटी केरल में स्थित। देखिए बस उत्तराखंड के बारे में इतना ही याद रखना कि फूलों की घाटी कहाँ पे, उत्तराखंड में। कहाँ पे है, फूलों की घाटी जो है उत्तराखंड में है। और जो बता दें कि शांत घाटी जो है क्या है, शांत घाटी जो है कहाँ पे, केरल में। कहाँ पे है, केरल में स्थित है। ये आपको याद रखना कि शांत घाटी की बात करेगा तो आपको कहाँ पे लिखना है, केरल पे। और फूलों की घाटी की बात करें कहाँ पे है, उत्तराखंड पे है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है फ्रेंड। अगर बिहार की बात करें, किसकी बात करें, बिहार की बात करें तो बिहार में मधुबनी कला की याद आता है फ्रेंड्स, चित्रकारी की बात आता है। और बिहार में तो हम आपको लीचियों के बगान के बारे में तो ही पहले बता ही चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि इसमें क्या दिया गया बिहार के बारे में। कौन कौन फ्रेंड्स बिहार से ये वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ आप कमेंट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि हम जो है बिहार से हैं। तो चलिए इनको देखते हैं कि मधुबनी चित्रकारी की बहुत ही प्राचीन प्रथा है। देखिए बिहार की बात करें तो उसमें मधुबनी चित्रकारी की बहुत प्राचीन क्या है, प्रथा है। यह बिहार में मधुबनी नाम के एक जिला में काफ़ी प्रसिद्ध है। कहाँ पे है, तो मधुबनी नाम का जो बिहार में एक जिला है उसमें क्या है, काफ़ी प्रसिद्ध यानी प्रचलित है। यहाँ त्योहारों पर घर की दीवारों या आंगन में विशेष चित्र बनाया जाता है, इसीलिए इस चित्र का नाम मधुबनी पड़ा है। देखिए क्या है, तो आपको याद बता दें फ्रेंड्स कि बिहार में एक मधुबनी जिला है। क्या है, मधुबनी नाम का एक जिला है जहाँ पे एक विशेष प्रकार के रंगों से क्या क्या आता है, वहाँ पे चित्रकारी मतलब क्या होता है, चित्र बनाया जाता है। इसीलिए इस जिले का नाम क्या पड़ा है, ओ सॉरी, इस चित्रकारी का नाम क्या पड़ा है फ्रेंड्स, तो मधुबनी पड़ा है। क्या पड़ा है, मधुबनी पड़ा है। चलिए और इनके बारे में जान लेते हैं। देखिए क्या दिया है, नेक्स्ट देखें तो क्या है, मधुबनी चित्र बनाने के लिए रंग, देखिए क्या है, प्राकृतिक रंग। आपको बता दें कि ये सिर्फ प्राकृतिक रंग का ही प्रयोग करते हैं, किसी भी अगर बात करें किसी भी कृत्रिम रंग का ये प्रयोग नहीं करते। चित्रकारी बनाने के लिए किसी भी कृत्रिम रंग का ये प्रयोग नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ क्या तो प्राकृतिक रंग का ही प्रयोग करते हैं। ये आपको याद रखना है कि मधुबनी चित्रकला जो है इसको बनाने के लिए क्या प्रयोग करते हैं, तो ये सिर्फ प्राकृतिक रंग का ही प्रयोग करते हैं, ये आपको याद रखना है। तो यही लिख दिया फ्रेंड्स, देखिए क्या है, इनको आप नोट कर लीजिएगा कि मधुबनी चित्र क्या दिया है कि मधुबनी चित्र बनाने के लिए रंग प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले वस्तुओं से बनाए जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं कि ये किन किन चीज़ों से मिलकर बने होते हैं।
देखिए फ्रेंड्स क्या है, चित्र पीसे हुए चावल, देखिए पीसे हुए चावल के घोल में रंग मिलाकर, क्या रंग मिलाकर बनाया जाता है। और रंग बनाने के लिए, रंग बनाने के लिए किनका किनका प्रयोग करता है फ्रेंड्स, देखिए तो हल्दी, गुड़हल, नील, फूल, पेड़ों का रंग इस्तेमाल किया जाता है। सारा देखिए हल्दी की बात करें, गुड़हल की बात करें, नीम की बात करें, फूल की बात करें, पेड़ों का रंग की बात करें, सारा का सारा क्या है तो प्राकृतिक है, नेचुरल है फ्रेंड्स, कोई भी कृत्रिम नहीं है, मानव निर्मित रंग नहीं है। तो ये आपको याद रखना है। और फिर अगर देखा जाए तो मधुबनी चित्रकारी के बारे में देख लेते हैं और क्या लिखा है फ्रेंड्स। नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट लिखा है कि मधुबनी चित्रकारी में चित्र फूल, देखिए चित्र पर क्या बनाते हैं, फूल बनाते हैं, पंछी और मछलियाँ भी बनाते हैं और अन्य कई जीव जंतुओं आदि के प्राकृतिक क्या है, सॉरी प्रकृति का चित्रण भी झलकता है। अगर उस चित्र की बात करें तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपको दिखा दें कि ये देखो चित्र है, इसमें क्या क्या बनता है। तो देखिए इसमें फूल भी बनाए जाते हैं, क्या बनाए जाते हैं फ्रेंड्स, देखिए थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे फूल भी बनाया जाता है, मछलियों के चित्र भी बनाते हैं और तरह तरह के क्या करते हैं डिजाइन पैटर्न यानी कि डिजाइन भी बनाए जाते हैं। ये आपको याद रखना है। और ये क्या है तो ये मधुबनी का जो है चित्रकारी है और बहुत ही प्रसिद्ध है फ्रेंड्स। तो ये इनको आपको याद रखना, ये Ctet में पूछा भी गया था। अब बात करते हैं जे एंड के, मतलब जम्मू और एंड कश्मीर। किसकी बात करते हैं फ्रेंड्स, जम्मू एंड कश्मीर की। तो जम्मू एंड कश्मीर में क्या देखिए, कश्मीर यहाँ सरसों के तेल में मछली बहुत पसंद किया जाता है। देखिए कश्मीर की बात करें तो यहाँ के सरसों के तेल में मछली बनाया जाता है। क्या बना, सरसों के तेल में मछली बनाया जाता है। सरसों के तेल में मछली जो बनता है वो क्या करते हैं यहाँ के लोग जो है बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो बस इनको याद रखना है कश्मीर के बारे में, बस इतना ही याद रखना है कि कश्मीर में जो है वो क्या करते हैं, कश्मीर के लोग सरसों में बनी मछली को क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, गुजरात की बात करें। गुजरात की जब भी बात करते हैं फ्रेंड्स तो गुजरात से कौन कौन देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में। तो गुजरात की बात करें फ्रेंड्स तो गुजरात की बात करें तो आपको ये बता दें गुजरात में जो हमारा क्या है तो गीजू भाई का याद आता है। किसका आता है, गीजू भाई का याद आता है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं, हम आपको सबसे पहले दिखाते हैं ये गीजू भाई, ये कौन है फ्रेंड्स, थोड़ा छोटा करते हैं। ये हमारा गीजू भाई है। आपने गीजू भाई का नाम सुना होगा, जो कहाँ से थे, गुजरात से। कहाँ से थे, गुजरात से थे। ये क्या करते थे तो बता दें ये लेखक थे फ्रेंड्स। कौन थे ये, लेखक थे। आपको बता दें ये कौन थे, गीजू भाई एक बार क्या थे, लेखक थे। ये क्या करते थे तो ये बच्चों के लिए, किसके लिए, देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स चित्र से ही पता चल गया, बच्चों से क्या करते थे तो बच्चों के लिए जो है ये क्या करते थे, कहानियों की किताब लिखते थे। क्या की लिखते थे, कहानियों के किताब लिखते थे। और वह क्या होता था, वह पर्यावरण से संबंधित होता था। किससे संबंधित होता है, पर्यावरण से संबंधित होता था। इसीलिए हम गीजू भाई को पर्यावरण में ऐड किए हैं, गीजू भाई को पर्यावरण में ऐड किए हैं। चलिए फ्रेंड्स इनके बारे में देख लेते हैं यहाँ पे कि क्या क्या लिखा है। लिखा है कि गीजू भाई, देखिए गीजू भाई बधेका गुजरात के रहने वाले थे। वे बच्चों के लिए मज़ेदार किस्से, कहानियाँ और पत्र लिखते थे। उनके लिखे पत्रों में पर्यावरण तथा पक्षियों के बारे में बताया गया है। बस इनका इतना ही याद रखना गीजू भाई के बारे में फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट समझते हैं, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट की बात करें फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्या है, <coughs> नेक्स्ट हमारा आया था कर्नाटक। क्या आता है फ्रेंड्स, कर्नाटक। देखिए कर्नाटक की बात करें तो क्या दिया है कि भीम संघ, क्या है भीम संघ, यह बच्चों की पंचायत है। भीम संघ क्या है, बच्चों की पंचायत है। और कर्नाटक के होलगुंडी गांव, ये याद रखना आपको कि कर्नाटक के कौन सा गांव, होलगुंडी गांव में पानी की समस्या थी और भीम संघ ने पानी की समस्या का समाधान किया था। देखिए भीम सिंह यहाँ के कर्नाटक के क्यों प्रसिद्ध है फ्रेंड्स, ये आपको बता दें कि यहाँ जो है, यहाँ कर्नाटक में जो है क्या हुआ, होलगुंडी गांव में पानी का बहुत ज़्यादा समस्या हो गया था। क्या हुआ था, बहुत ज़्यादा समस्या हो गया था। और भीम सिंह ने क्या किया था, इन समस्याओं का समाधान ढूंढा था। इसीलिए कर्नाटक में जो है क्या है, भीम, भीम सिंह जो है क्या है, बहुत ज़्यादा प्रचलित है। इनको आपको याद रखना है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं आगे क्या है। आगे आता है फ्रेंड्स आसाम। क्या आता है, आसाम। आसाम के बारे में जान लेते हैं क्या है। तो देखिए आसाम की, मैं तो आसाम की बात करें तो देखो बिहू का त्यौहार, बिहू का त्यौहार क्या होता है यहाँ पे मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। तो बिहू का त्यौहार बता दें कि फसल कटाई से संबंधित है। क्या है, फसल कटाई के संबंधित है। तो लिखा है बिहू का त्यौहार चावल की नई फसल काटने पर मनाया जाता है। ये आपको याद रखना है कि बिहू का त्यौहार जो मनाया जाता है कब मनाया जाता है, चावल की नई फसल काटने पर मनाया जाता है। और फिर आगे देखिए फ्रेंड्स, आगे क्या लिखा है, आगे लिखा है कि बिहू चौदह या पंद्रह जनवरी, कब, चौदह या पंद्रह जनवरी। अगर आपको डेट याद ना रहे तो महीने को आप याद रखना फ्रेंड्स कि जनवरी, कब, जनवरी को मनाया जाता है। और पहले दिन जो होता है, पहले दिन जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, उरुक्का कहते हैं। क्या कहते हैं, वहाँ के लोग जो है उरुक्का कहते हैं। और इस दिन क्या होता है, अस्थायी छप्पर बनाया था। अस्थायी का मतलब क्या होता है, वो अस्थायी नहीं होता है, कुछ दिनों के बाद वो नष्ट हो जाते हैं। तो फर्स्ट दिन क्या कहते हैं, फर्स्ट दिन को याद रखना उरुक्का कहते हैं। क्या कहते हैं, उरुक्का कहते हैं। और यहाँ क्या कहता है, अस्थायी छप्पर बनाया जाता है जिसे भेला घर भी कहते हैं। और उस अस्थायी छप्पर को और उस अस्थायी घर को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, भेला घर कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखिए बदमाशों का शहर की बात करें तो ये हमारा बदमाश देश पाकिस्तान है। क्या है, पाकिस्तान है फ्रेंड्स। तो पाकिस्तान को भी जान लेते हैं क्या है। तो बस पाकिस्तान के बाद में एक चीज़ याद रखना है कि डेरा गाजी खान, क्या है, डेरा गाजी खान नामक जगह जो है कहाँ पे, पाकिस्तान में स्थित है। बस इतना ही याद रखना है पाकिस्तान के बारे में कि ये पूछा गया था Ctet में, इसीलिए इसको ऐड किए हैं फ्रेंड्स कि डेरा गाजी खान जो है वो कहाँ है, तो यह जगह कहाँ है, पाकिस्तान में स्थित है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कुछ चीज़ों के बारे में कि किस प्रकार के भोजन कहाँ पे बनाए जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। अगर केरल की बात करें, क्या करें फ्रेंड्स, केरल की बात करें तो केरल में केले की फूलों की सब्जी बनाई जाती है। इनको आपको याद रखना कि केरल में किसके, तो केले के फूलों की। कैसे याद रखेंगे फ्रेंड्स, तो के से केरल, देखिए यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, के से केरल, के से केरल और के से केला, के से केला, दोनों याद हो जाएगा, के से केरल और के से केला। तो केरल में जो है क्या होता है, केलों के फूलों की सब्जी बनाई जाती है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट देखें उत्तर प्रदेश, किसकी बात करें फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी बनाई जाती है। याद रखना है कि उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी और केरल में जो था केले के फूलों की सब्जी। ये देखिए फ्रेंड्स कचनार के फूलों की सब्जी किस तरह से दिखता है, आपको दिख गया होगा। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं और कौन-कौन जो है यूपी से देख रहे हैं वीडियो को, थोड़ा सा कमेंट करके कमेंट बता करके बताइएगा कि ये जो है जो कचनार के फूलों की सब्जी है इसका टेस्ट किस टाइप का होता है फ्रेंड्स। चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्या है। और यहाँ से देखिए एक चीज़ छूट गया फ्रेंड्स, इनको हम आपको बता दें पहले <coughs> कि महाराष्ट्र की बात करें, आपको याद रखना है, महाराष्ट्र की बात करें फ्रेंड्स तो महाराष्ट्र में जो होता है, याद रखना कि सहजन, किसकी बात करें फ्रेंड्स? सहजन के फूलों की, क्या? सहजन के फूलों की पकौड़ी बनाई जाती है। ये आपको याद रखना है, नोट करना फ्रेंड्स, ये छूट गया था कि महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में क्या होता है, सहजन के फूलों की पकौड़ी, किसके? सहजन के फूलों की पकौड़ी बनाए जाते हैं, ये आपको याद रखना है। चलिए अब फूड आता है, भोजन आता है, कुछ भोजन देखते हैं फ्रेंड्स क्या आता है। तो ये देखिए लिंग फैन, क्या है लिंग फैन? आपने सुना ही होगा, बहुत बार सुना होगा कि लिंग फैन एक प्रकार का डिश है, मतलब एक प्रकार का भोजन है, पारंपरिक भोजन है जो सांप से बनाई जाती है। किससे बनाई जाती है? सांप से बनाई जाती है। ये आपको याद रखना है कि लिंग फैन एक प्रकार का क्या है, डिश है, एक प्रकार का भोजन है फ्रेंड्स, वो किससे बनाया जाता है? तो सांप से बनाई जाती है। और यह क्या है, यह डिश हांगकांग में बहुत ज़्यादा प्रचलित है। कहाँ पे? तो बता दें कि डिश जो है सांप से जो भोजन बनाता है कहाँ से, हांगकांग में बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। ये आपको याद रखना कि हांगकांग में जो है वो लिंगहू फैन ही खाया जाता है और बड़े चाव से वहाँ के लोग जो है सांप से बनाई हुई भोजन को खाते हैं। उसका नाम क्या कहते हैं? लिंगहू फैन कहते हैं। इतना याद रखना। ये कहाँ का भोजन है? तो हांगकांग का प्रचलित भोजन है। आपको ये चीज़ें याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं। अब बात करें रिलेशन, किसकी बात करें? रिलेशन की बात करें तो इनको देखो क्या है, तो वली अम्मा, क्या लिखा है? वली अम्मा। देखिए क्या है, मलयालम में माँ की बड़ी बहन, माँ की बड़ी बहन यानी कि मौसी, माँ की बड़ी बहन यानी कि मौसी, माँ की बड़ी बहन मौसी को क्या कहते हैं? तो बता दें आपको कि मलयालम भाषा में, किस भाषा में? मलयालम भाषा में क्या है, तो मलयालम भाषा में माँ की बड़ी बहन को क्या कहते हैं? तो वली अम्मा कहते हैं। क्या कहते हैं? वली अम्मा कहते हैं। यहाँ पे वली गम्मा हो गया, ये थोड़ा आप थोड़ा सा सुधार लीजिएगा फ्रेंड्स। तो आपको हम बता दें, यही चीज़ आपको याद रखना है कि मलयालम भाषा में जो है वो माँ की बड़ी बहन यानी कि मौसी को क्या कहते हैं? तो वली अम्मा कहते हैं। क्या कहते हैं? वली अम्मा कहते हैं। और देखिए क्या है, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये याद रखना कि अमुम्मा, किसकी? तो मलयालम भाषा की ही बात करते हैं। अमुम्मा किसको कहते हैं? तो माँ की माँ को, माँ की माँ यानी कि नानी, किसको? नानी को जो है आपको याद रखना है। माँ की माँ अगर याद रखना नहीं है तो सिर्फ याद रखना कि मलयालम भाषा में नानी को क्या कहते हैं? अमुम्मा। नानी को क्या कहते हैं? अमुम्मा कहते हैं। और मौसी की बात करें तो मौसी को क्या कहते हैं? तो वली अम्मा कहते हैं। क्या कहते हैं? वली अम्मा कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब आता है फ्रेंड्स ट्रेन, किसकी बात आता है? ट्रेन की बात आता है। तो देखें कि ट्रेन के बारे में क्या दिया। रेलवे टाइम टेबल से हम कई जानकारियाँ इकट्ठा करते हैं। सही सही बात है फ्रेंड्स कि रेलवे टाइम टेबल से हम क्या करते हैं, कई जानकारियाँ इकट्ठा कर सकते हैं। जैसे ट्रेन कब आएगी, कब पहुँचेगी, कितने यात्रा में कितना समय लगेगा, किराया कितना आदि लगेगा, इन सभी चीज़ों की जानकारी हमें ट्रेन से मिलती है फ्रेंड्स। इसको बताना, एक्सप्लेन करना ज़्यादा जरूरी नहीं है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं क्या है। बस ये चीज़ आपको याद रखना, इसी के लिए हम उसको ऐड किए थे कि गांधीधाम, गांधीधाम कहाँ है? गुजरात में। कहाँ है गांधीधाम? गुजरात में। गांधीधाम से कहाँ? नागरकोइल, नागरकोइल कहाँ है? केरल। कहाँ पे है? केरल में। तो याद रखना है गांधीधाम से गुज सॉरी गांधीधाम गुजरात से नागरकोइल केरल के बीच ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी, ये चीज़ आपको याद रखना है कि तय की गई दूरी जो होती है कितना, छब्बीस सौ उनचास किलोमीटर। कितना होता है? छब्बीस सौ उनचास किलोमीटर। और दोनों के बीच में कितना, चौदह स्टेशन पड़ते हैं। ये आपको याद रखना है कि गांधीधाम जो है कहाँ पे है? गुजरात में है। कहाँ पे है? गुजरात में है। और नागरकोइल कहाँ है? केरल में। कहाँ है? केरल में है। और इनके बीच की अगर दूरी की बात करें फ्रेंड्स तो कितना है? छब्बीस सौ उनचास किलोमीटर। कितना? छब्बीस सौ उनचास किलोमीटर। और इनके बीच में कितना स्टेशन पड़ते हैं? चौदह स्टेशन पड़ते हैं। ये आपको याद रखना है।
और आपको केरल और गोवा के बीच में तो बता ही दिए कि <clears throat> उनके बीच में जो है कितना 2000 पुल पड़ते हैं और कितना था 96 सुरंगें या कुछ था, इनको आप याद रखना 96 सुरंगें था सही। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, देखिए क्या आता है, अब आता है फेरी। क्या आता है? फेरी। फेरी देखिए क्या है, पानी में आने जाने का साधन एक प्रकार का नाव है। आपको बता दें फेरी क्या है, तो बस एक चीज़ याद रखना, एक प्रकार का नाव है। एक प्रकार क्या है, नाव को ही हम क्या कहते हैं, फेरी। बस इतना ही याद रखना, आने जाने का साधन तो होगा ही, पानी में आने जाने का साधन किसको बोलते हैं, नाव को ही कहते हैं। तो ये एक प्रकार का नाव है। फेरी अगर पूछा जाए कि फेरी किसको बोलते हैं, तो ये क्या है, एक प्रकार का नाव है। एक प्रकार क्या है, नाव है। बस इतना ही याद रखना है। अब देखिए क्या लिखा आगे, आगे लिखा है केरल के कई भागों में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए फेरी का प्रयोग किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, केरल की बात करें, किसकी बात करें, केरल की बात करें तो केरल में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो फेरी का ही प्रयोग करते हैं, यानी कि नाव का प्रयोग करते हैं। यानी एक प्रकार का नाव है फेरी, क्या है, एक प्रकार का नाव है। इस फेरी का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो केरल में करते हैं। कहाँ पे करते हैं, केरल पे करते हैं। केरल में हम आपको बता दिए थे क्या वहाँ की जो है नारियल बहुत प्रसिद्ध है और वहाँ पे क्या टेपियोका, टेपियोका भी बहुत पसंद किया जाता है, जो जमीन के नीचे उगाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स हम बात करें शादी, शादी तो हालांकि हम बात कर लिए थे। अब देखिए ये वाला भी असम का भी बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए चावल, किसकी बात करें, चावल। देखिए चावल क्या है, तो ओस, अमन तथा बोरा <coughs> चावल की विभिन्न किस्में, इतना याद रखना है। ओस, अमन तथा बोरा, यही तीन चीज़ें आपको याद रखना। ओस, अमन तथा बोरा क्या है, चावल की विभिन्न किस्में हैं। बस चावल के बारे में इतना याद रखना है। फिर क्या है केरल, देखिए केरल के बारे में क्या ऐड है कि केरल के बारे में देखें क्या है फ्रेंड्स, तो केरल में घर के आंगन में मसालों का बगीचा है। घर के आंगन में क्या है, मसालों का बगीचा होता है और वहाँ तेजपात, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, ये सारी चीज़ें होती है, इनको आप याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट देखें तो घर के बारे में क्या है, घर के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स ये बहुत बार पूछा गया है, ये भी आई है, इनको आप नोट कर लीजिएगा फ्रेंड्स। असम के घर, किसके घर की बात करें फ्रेंड्स, असम के घर। तो असम के घर के बारे में हम आपको यहाँ पे पहले दिखाते हैं, असम का चित्र दिखा देते हैं। देखिए असम के घर के बारे में देखिए ये क्या है, तो ये देखिए यहाँ पे क्या है, देखिए यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा बारिश होती है। यहाँ पे क्या होती है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है फ्रेंड्स, इसीलिए क्या है तो यहाँ पे क्या खंभों के ऊपर में घर बनाए जाते हैं, खंभों के ऊपर में घर बनाए जाते हैं। और 10 से 12 फीट, कितना, 10 से 12 फीट ऊपर, यानी खंभों 10 से 12 फीट खंभों के ऊपर घर बनाए जाते हैं, 10 से 12 फीट ऊपर में बनाए जाते हैं। इनको याद क्यों ये बनाए जाते हैं, इसलिए क्योंकि यहाँ पे बारिश जो है बहुत तायत मात्रा में होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। और इनके घरों में क्या होता है, लकड़ी का भी प्रयोग करते होते हैं। इनके घर के बनाने में एक बता दें क्या, तो लकड़ियों का प्रयोग होता है। देखिए ऊपर में फूस का प्रयोग होता है। तो चलिए फ्रेंड्स इसके बारे में देख लेते हैं क्या लिखा है। लिखा है कि यहाँ बहुत वर्षा होती है, इसी लगभग 10 से 12 फीट ऊंचाई पर घर बनाए जाते हैं। और यहाँ बांस के खंभों पर, देखिए क्या है, बांस के खंभों पर घर बनाया जाता है और घर के अंदर भी लकड़ी होता है। ये तो आपको मैंने पहले ही एक्सप्लेन कर दिया फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट देखें फ्रेंड्स <clears throat> तो नेक्स्ट आता है मनाली का घर। क्या है मनाली का घर? चलिए मनाली के घर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं।
ये देखिए ये मनाली का घर जो है ये पहाड़ी इलाका, कहाँ से, कहाँ, कौन सा इलाका फ्रेंड्स, आपको बता दें ये पहाड़ी इलाका है। क्या है? पहाड़ी इलाका है। और यहाँ जो घर बनते हैं ये पत्थरों में बनाए जाते हैं। क्या? पत्थरों के बनाए जाते हैं। इतना आपको याद रखना है कि पत्थरों के घर और लकड़ी, घर बनाने के लिए तो दो चीज़ों का प्रयोग करता है। यहाँ क्या होता है तो पत्थर का, क्या पत्थर का प्रयोग करता है और फिर किसका करता है तो लकड़ी का, किसका करता है? लकड़ी का प्रयोग करता है। इतना याद रखना है कि मनाली के घर में पत्थर और लकड़ी का उपयोग करता है। देख लेते हैं मनाली के बारे में क्या लिखा है फ्रेंड्स कि मनाली पहाड़ी इलाका है, यह वर्षा अधिक पड़ती है, यहाँ पत्थर तथा लकड़ी के घर बनाए जाते हैं। इतना ही याद रखना कि मनाली के बारे में कि यहाँ जो है यह पहाड़ी इलाका, यहाँ वर्षा क्या होती है बहुत, यानी बात करें तो वर्षा अधिक पड़ती है और यहाँ पे जो घर बनते हैं किससे बनते हैं? पत्थर और लकड़ी से बनाए जाते हैं। हालांकि ये थोड़ा सा मैप जो है, हालांकि मनाली का ही घर है, इनको भी आप याद रख लीजिएगा, पत्थर और लकड़ी से बनाया गया है। चलिए फिर नेक्स्ट, हालांकि ये इलगू बन गया है, थोड़ा सा इनको हम नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करेंगे इलगू किस प्रकार का घर होता है। देखिए नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स राजस्थान। कहाँ? राजस्थान के घर। कहाँ के घर? राजस्थान के घर। ये बार ये जो है एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। चलिए हम आपको बता दें कि राजस्थान भारत के पश्चिमी भाग में स्थित है। कहाँ पे है? भारत के पश्चिमी भाग में स्थित है, एक राज्य है। यहाँ वर्षा बहुत कम होती है। आप लोग सभी जानते हैं कि राजस्थान में क्या होती है, वर्षा सबसे कम जो होती है हमारे भारत में कहाँ होती है? राजस्थान में होती है। और राजस्थान में क्या होते हैं? बड़े बड़े मरुस्थल हैं। तो देखें खूब गर्मी पड़ती है। यहाँ पे क्या होती है, सबसे गर्मी पड़ती कहाँ? राजस्थान में ही पड़ती है। और यहाँ पर घर बनाने के लिए मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। घरों की दीवारों पर मोटी बनाई जाती है, छत की कटीली झाड़ियों से बनाई जाती है। देखिए इनको आप यहाँ समझा देते हैं। देखिए क्या है, यहाँ जो है ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे गर्मी पड़ती है, सबसे ज़्यादा भारत का अगर गर्म स्थान की बात करें राजस्थान में ही सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है, ये बता दें। और गर्मी हमसे हम लोग कैसे बच सकते हैं, तो आपको बता दें फ्रेंड्स कि मिट्टी का घर बनाते हैं। क्या बनाते हैं? मोटी मोटी मिट्टी की दीवारें। आपको दिख रहा होगा यहाँ से क्या है, देखें चित्र से दिख रहा होगा, मोटी मोटी मिट्टी की दीवारें होती है। और फिर यहाँ पे कुछ लकड़ियों का भी प्रयोग होता है फ्रेंड्स। और ऊपर छत की बात करें तो फूस होता है। क्या होता है? फूस से बनाए जाते हैं। इतना ही आपको राजस्थान के घरों के बारे में याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। देखिए ये एक चीज़ें दिया है कि जो लोग बस सुन नहीं पाते अपनी बात विशेष इशारों से प्रेषित करना। सही बात है कि जो सुन या बोल नहीं पाएंगे तो वो क्या करेंगे, वो अपना जो बात है वो क्या करेंगे, इशारों के द्वारा ही करेंगे। तो ये चीज़ें तो आपको ऐसे ही पता चल गया होगा। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं ये असम बिहू का तो यार ये तो हम पहले ही कर लिए थे। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट आता है R T E act, R T E act दो हज़ार नौ, आर टी ई एक्ट दो हज़ार नौ जिसको बोलते हैं राइट टू एजुकेशन एक्ट दो हज़ार नौ, राइट टू एजुकेशन एक्ट दो हज़ार नौ। इस एक्ट में क्या कहा गया था, इसमें एक्ट में कहा गया है फ्रेंड कि छः से चौदह साल तक यानी छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्राप्त है। ये वाला एक्ट जो है आर टी एक्ट जो है ये किसको अधिकार देता है, तो छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को मुफ्त शिक्षा का अधिकार ये दिया है कि सभी बच्चों को छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को मुफ्त और फ्री शिक्षा दिलाना इनका ही कर्तव्य है। तो फ्रेंड्स आज इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि एक लाइक ही है जो हमें क्या करता है, मोटिवेट करता है इस वीडियो को तैयार करने के लिए। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, हम तो अकेले हैं फ्रेंड्स, और रात रात भर बैठ करके आपके लिए क्या करते हैं, वीडियो को क्या करते हैं, वीडियो के लिए टाइपिंग करते हैं, उसके लिए हम जो पीडीएफ तैयार करते हैं और फिर से क्या करते हैं, वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं और भेजते हैं। तो आप टेंशन ना लें, आप टेंशन ना लें। अगर आपको दिन में एक ही वीडियो मिलता है तो आप टेंशन ना लें, क्योंकि हम अकेले हैं फ्रेंड्स, इनको टाइप करना होता है। जैसे जैसे हम क्या करेंगे, हम ग्रो करते चलेंगे फ्रेंड्स, तो धीरे धीरे जो होगा हम आपको क्या करेंगे, एक से नहीं एक से दो अधिक वीडियो भी हम देंगे। जैसे जैसे ग्रो करते चलेंगे तो एक से अधिक वीडियो देंगे। आप इतना ही करें तो हम आपको एक चीज़ बता दें कि आप जो भी चीज़ें करते हैं आप अपने हाथ से नोट्स बनाएं, आप अपने हाथों से नोट्स बनाएं, क्योंकि अपने हाथों से जो नोट्स बनाया जाता है फ्रेंड्स वो क्या होता है, वो अमृत कैसे कार्य करता है, अमृत कैसे कार्य करता है। आप सभी बोलते हैं नोट्स दे दीजिए, भाई नोट्स तो बहुत मिल जाएंगे, नोट्स बोलोगे तो हमको भी आराम से दे देंगे, कोई दिक्कत हमको नहीं है। लेकिन नोट्स दे देने से आप क्या करोगे, नोट्स ले लेते हो और फिर मोबाइल से एक बार पढ़ लेते हो, फिर जैसे कि तैसे आप रख देते हो, उनसे याद नहीं होगा फ्रेंड्स। क्या होगा, आप अपने हाथों से एक नोटबुक लीजिए, एक पेन लीजिए और आप अपने हाथों से लिखिए। उससे क्या होगा, उससे अपना हाथों से बनाया हुआ नोट सबसे बेटर होता है, इससे बेटर कुछ नहीं होता। ये आपको हमेशा माइंड पे सेट रखना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ आप वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए फ्रेंड्स, और नेक्स्ट आपको किस टॉपिक में वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिएगा फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो होगा तो कल जो है, अगर आप झारखंड से हैं तो झारखंड का <clears throat> हम आपको बता दें कि झारखंड से रिलेटेड डेली का डेली जो है वीडियो आपको मिल जाता है फ्रेंड्स। अगर आप किसी भी teaching exam से रिलेटेड एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप प्लीज़ मेरा इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्ले लिस्ट में जाइए आप, और प्ले लिस्ट में क्या होगा, झारखंड से रिलेटेड और फिर पर्यावरण से रिलेटेड वीडियो है। आगे हम आपको पेडागोगी जितने भी चीज़ें हैं teaching exam से रिलेटेड, इंग्लिश का, हिंदी का, सारा का सारा वीडियो मिलेगा फ्रेंड्स। तो आप टेंशन ना लें। तो आज इतना ही, टेक केयर, बाय बाय।